उत्तरप्रदेश में साल 2020 में स्कूली बच्चों की बोर्ड की परिक्षाएं सुरू होने वाली हैं और ऐसे में यूपी बोर्ड ने बच्चों की शिक्षा और उनके अग्जाम को लेकर कमर कसली है आपको बता दे यूपी बोर्ड ने अपनी ओफिसियल वेबसाइट पर बच्चों की सहुलियत के लिए कई विश्यों के प्रश्न पतर त्यार किये हैं ताकि बच्चों को इस बात का अंदाजा लग सके कि पेपर कैसे आने वाला है और इसकी तयारी किस तरह के जाएगी रिपोर्ड के मुताबिक यूपी बोर्ड ने बच्चों के भविश्य और उनके अच्छे नमरों को लेकर जो कदम उठाया वो वाकई में बड़ी अच्छी बात है वहीं यूपी बोर्ड की तरफ से ये कहा गया है कि बोर्ड की परिक्षा देने वाले चात्र चात्राओं क अभी से अपने पेपर की तयारी करना शुरू करते ताकि जब पेपर नजदीक आएं तो वो ख़वराएं नहीं वैसे आपको बता दे यूपी बोर्ड ने पहली बार इस तरह का कदम उठाया है वेब 23 नियूज के लिए राहूल की रिपोर्ट